दोस्तों आज बात करेंगे 2024 में तीन ऐसे फेल्ड CAMERA की जिन्हें आपको थोड़ा सा इग्नोर करना चाहिए। अब मेरा इस वीडियो को बनाने का मकसद ये नहीं है कि मैं इन तीन CAMERA मॉडल्स जो आपको बता रहा हूँ उसकी कोई बुराई करना है या किसी भी तरह से उसके बारे में कुछ गलत बोलना है। मेरा सिर्फ मकसद यही है इस वीडियो को बनाने का कि अगर आप 2024 में नए कैमरास लेने जा रहे हैं, और जैसे कि काफ़ी सारे लोग पूछते रहते हैं नीचे कमेंट्स के अंदर कि सर कौन से कैमरास हमको लेने चाहिए, तो उसमें कई बार इन तीन CAMERA बॉडीज़ का नाम भी आता है। तो मैंने सोचा क्यों ना एटलीस्ट मैं इतना तो बता ही सकता हूँ कि 2024 के अंदर क्यों ये तीन कैमरास को मैं थोड़ा फेल्ड CAMERA कह रहा हूँ, या मैं कह रहा हूँ कि इन कैमरास को आपको इग्नोर करना चाहिए। सो CAMERA नंबर वन है दोस्तों, वो है हमारा कैनन का R7 मॉडल। अब देखिए दोस्तों, ये CAMERA मई 2022 में रिलीज़ हुआ था। उस टाइम ये CAMERA काफ़ी अच्छा था, मैंने भी इसका रिव्यू इसके ऊपर वीडियोस बनाए थे। लेकिन जब लोगों ने इसे इस्तेमाल करना शुरू किया और अब 2024 के अंदर हम आ चुके हैं, तो वहाँ पर काफ़ी सारा जो फीडबैक था, जो, जो ऑलरेडी लोग जो है Canon R7 को यूज़ कर रहे हैं, वो जो निकल के आया था उसके बेसिस पे मैं आपको ये कह रहा हूँ कि भाई 2024 में ये CAMERA टोटली फेल्ड है। क्योंकि अगर हम बात करें जो भी इश्यूज़ इसके अंदर आए हैं, तो जो यूज़र्स हैं वो भी नीचे कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएगा क्या इश्यूज़ आपने भी ये फेस किए हैं या नहीं, या जो मैं इश्यूज़ कुछ इसमें से नहीं बता पा रहा हूँ, कोई और भी अगर आपको इश्यूज़ लगे तो वो भी आप कमेंट करके नीचे ज़रूर बताइएगा। सो, पहला जो इशू फेस किया इसके यूजर्स ने वो है इसके अंदर लिमिटेड लेंस सिलेक्शन का ऑप्शन है, यानी कि लेंस जो है वो ज़्यादा इसमें अवेलेबल है ही नहीं, क्योंकि जैसा कि आप जानते हैं ये एक APS-C सेंसर CAMERA है और इसके अंदर आपको जो है आर एफ एस लेंसेज जो हैं उसका ऑप्शन है। तो दो लेंसेज इन्होंने उस टाइम पे रिलीज़ किए थे इसके साथ जब ये CAMERA रिलीज़ हुआ था, तो वो ऑप्शंस थे। उसके बाद I don't know इसके अंदर कुछ एक्स्ट्रा लेंसेज उन्होंने रिलीज़ किए या नहीं किए, मुझे उसका उतना आइडिया नहीं है। जो भी मैं बता रहा हूँ ये जो यूज़ कर रहा है जिन लोगों ने, जिन कुछ लोगों ने यूज़ किया उनसे बात की मैंने और वहाँ से मुझे इस बात का फीडबैक मिला। हालांकि इसके अंदर आर एफ लेंसेज लग जाते हैं कैनन के, लेकिन जैसे कि आप जानते हैं आर एफ लेंसेज जो हैं वो फुल फ्रेम कैमरास के लिए डिज़ाइन किए हुए हैं और वहाँ पर जो है अगर आप APS-C सेंसर पे उसे लगाओगे तो जो परफॉर्मेंस है कई बार उसका इशू आता है। And R F lenses are very very expensive, तो वो जो एक कॉम्बिनेशन है वो थोड़ा सा ठीक नहीं बैठता है। सो जो इसके यूजर्स हैं उन्होंने कहा है कि सर लेंसेज का ऑप्शन जो है वो थोड़ा सा इसका आ, वो है वो ठीक नहीं है। दूसरी जो चीज़ निकल के आई है वो है वीडियो मोड के अंदर इसकी ऑटो फोकसिंग कैपेबिलिटीज़ जो है वो उतनी इंप्रेसिव नहीं है, यानी कि ऑटो फोकस जो है वो बहुत ही स्लो होता है और इतना जब आप कोई वीडियो बनाते हैं तो उतनी इफेक्टिवली आप देखेंगे कि इसकी ऑटो फोकस जो है वो अच्छे से लॉक, तेज़ी से लॉक नहीं होता, बहुत ही स्लो होता है और उतना एक्यूरेट या उतना इंप्रेसिव नहीं है। ये सारे यूजर्स के फीडबैक है। अगर आपके संग भी ये आपका भी एक्सपीरियंस हुआ है जिनके पास में R7 है तो प्लीज़ मुझे नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा ताकि और दूसरे लोगों को भी इसकी हेल्प मिले और उनको भी इसके बारे में थोड़ा सा पता चले। अब जो तीसरा इशू निकल के आया है वो है दोस्तों, जैसा कि हम जानते हैं ये एक APS-C सेंसर CAMERA बॉडी है, तो यहाँ पर लो लाइट परफॉर्मेंस उतनी इंप्रेसिव नहीं है।
अगर हम कंपेयर करें अदर कैमरा से, तो यहाँ पर लो लाइट का जो है काफ़ी इशू फेस किया है जो लोग इसके यूज़र्स हैं, और जो मेरी बात जो लोग यूज़ करते हैं वो शायद इस बात से अग्री भी करेंगे। तो आप इसकी अगर APS-C sensor camera body का अगर आप प्राइस देखें तो आज की डेट में अमेजोन पे आप देख पा रहे हो ये हमें मिल रहा है कुछ one lakh fifty four thousand four twenty nine में आज की डेट पे अमेजोन में इसकी प्राइस है। तो यार इस प्राइस के अंदर आपको बहुत अच्छे कैमराज मिल जाएंगे, थोड़ा सा पैसा डालेंगे तो आपको फुल फ्रेम CAMERA भी मिल जाएगा। एंड अगर आपको कैनन नहीं जाना है तो आप यहाँ पर R7 की जगह R8 ले सकते हैं, वो एक फुल फ्रेम CAMERA भी है और I think उसके ऊपर काफ़ी अच्छे ऑफर्स भी हैं। तो अगर आप 2024 में एक अच्छा CAMERA बॉडी लेने की सोच रहे हैं तो R7 को आप स्किप करेंगे तो बेटर रहेगा। सेम फीचर्स या बेटर फीचर्स आपको आज की डेट में काफ़ी सारे अदर कैमरास के अंदर मिल जाएंगे। अब बात करते हैं हमारे दूसरे फेल्ड CAMERA की जो 2024 में, जिसे मैं कहूँगा इससे थोड़ा दूर रही है, वो है दोस्तों Nikon Z30 या Nikon Z30। अब देखिए जब ये CAMERA लॉन्च हुआ था मैंने इसका पूरा रिव्यू भी किया था, उस टाइम के हिसाब से CAMERA काफ़ी अच्छा था। और इस CAMERA को लॉन्च करने का कारण ये था कि जो यूज़र्स हैं, एंट्री लेवल यूज़र्स हैं या जो बिगनर Photographers हैं जिनको फोटोग्राफी सीखनी है और वो एक कम बजट में एक अच्छा ऑप्शन ढूंढ रहे थे आज के दो साल पहले, तब ये ठीक था। और उन लोगों को ध्यान में रख के भी इस CAMERA को लॉन्च किया था जो ज़्यादातर वीडियो कंटेंट बनाते हैं या व्लॉगिंग वगैरह करते हैं, तो उनको ध्यान में रख के भी इस CAMERA को लॉन्च किया गया था। बट जिन लोगों ने इसे पिछले दो साल में यूज़ किया है तो मैं यहाँ बता दूं दोस्तों कि इसके अंदर कुछ इश्यूज देखने में आए हैं। वो इश्यूज है इसकी पुअर बैटरी लाइफ। अब बहुत सारे लोगों ने बोला है जो इस CAMERA को यूज़ करेगी, सर बैटरी लाइफ से हम बिल्कुल भी खुश नहीं है, बहुत ही जल्दी जो है बैटरी एग्जॉस्ट हो जाती है। दूसरा जो इशू निकल के आया है वो है कि जो लोग काफ़ी सारा कंटेंट या व्लॉगिंग कर रहे थे इसके साथ में, या जो, जो कह सकते हैं कि हम एक्सटेंडेड सेशन, सेशंस होते थे, जैसे कि व्लॉग बनाना, पॉडकास्ट रिकॉर्ड करना या लंबे इंटरव्यूज़ रिकॉर्ड करना इस CAMERA के थ्रू, तो वहाँ पर भी जो है इस CAMERA के अंदर ओवर हीटिंग के इशू दिए देखे गए हैं। कई बार ये CAMERA जो है ओवर हीट होके बंद भी हुआ है। तो ये सारी कंप्लेंट्स इसके अंदर देखने को मिली हैं। तो आज की प्राइस के हिसाब से देखें तो ये आज मिल रहा है 91,719 के अंदर, जो कि काफ़ी एक्सपेंसिव है। ये मैं प्राइस आपको अमेजोन से दिखा रहा हूँ, अमेजोन के ऊपर। हालांकि ये किट लेंस के साथ में आ रहा है, 18 टू 140 mm का लेंस आपको इसके अंदर मिल रहा है। बट इसके अगर आप कंपेयर करेंगे तो इसी प्राइस के अंदर आपको सोनी का अल्फा ZV-E10 आपको मिल जाएगा या कुछ और ब्रांड के CAMERA आपको मिल जाएंगे। तो अगर 2024 में आप एक ऐसा CAMERA ढूंढ रहे हैं कि भाई जिसके अंदर आप व्लॉगिंग कर, कर सकें, कंटेंट बना सकें, फोटोग्राफी सीख सकें, तो काफ़ी सारे एंट्री लेवल CAMERA हैं जो इससे आपको काफ़ी बेटर मिलेंगे। एक प्रॉब्लम और इस CAMERA के अंदर निकल के आई थी जो बहुत इंपॉर्टेंट है, वो है इसके अंदर EVF है, वो कंप्लीटली मिसिंग, यानी कि इस CAMERA में कोई EVF था ही नहीं। मैंने इसका रिव्यू भी किया था, वहाँ भी मैंने इस बात को बताया था, लेकिन उस टाइम ठीक था यार, नहीं है, यही CAMERA अवेलेबल था और इतने सारे CAMERA रिलीज़ नहीं हुए थे। लेकिन अब आप देख रहे हैं कि काफ़ी सारे ब्रांड्स ने अपने एक से एक CAMERA रिलीज़ किए हैं। तो अगर ये CAMERA आपके दिमाग में है कि यार मैं इसे लूँ या नहीं लूँ, तो मैं ये कहूँगा कि 2024 में आप इससे थोड़ा दूर रहिए।
निकॉन का लेना है तो आप निकॉन के और दूसरे कैमराज में जाइए, वहाँ पर आपको बेटर डील मिल जाएगी, या दूसरे ब्रांड्स में जाएंगे तो इससे बेटर फीचर्स और इससे बेटर बैटरी लाइफ या जो भी फीचर्स हैं वो आपको इससे कहीं बेटर मिलेंगे। सेम प्राइस के अंदर थोड़ी बहुत प्राइस आपको थोड़ा ज़्यादा देना पड़ेगा, but you will get better deal. एक यूज़र ने मुझे यहाँ बताया था कि भाई इस CAMERA के अंदर जो है फिजिकल कंट्रोल्स जो हैं वो बहुत ही कम है और वो उससे उतना खुश नहीं था। हालांकि उसने ये CAMERA अभी सेल करके दूसरा CAMERA अपग्रेड किया है, बट ये सारे इश्यूज़ थे, तो वो आप इश्यूज़ को ध्यान रखिए। मेरा काम है आपको फीडबैक देना, बाकी निर्णय आपका है। जैसे कि मैंने बताया, हम किसी CAMERA की या किसी CAMERA ब्रांड की यहाँ पे कोई बुराई नहीं कर रहे हैं। जो भी फीडबैक मुझे आता है कई बार मैसेज के थ्रू या कमेंट्स के थ्रू, मैं वही आपके साथ शेयर कर रहा हूं, ताकि अगर आप एक CAMERA लेने की सोच रहे हैं अभी 2024 में, तो थोड़ा सा आप अलर्ट रहें और अच्छी डील जो है वो आप ले सकें। Last but not the least, अब हम बात करेंगे तीसरे फेल्ड CAMERA की, और वो है दोस्तों Canon R100। अब इसके भी जो यूज़र्स हैं उन्हें भी काफ़ी डिसअपॉइंटमेंट हुई है। काफ़ी लोगों ने CAMERA, हालांकि मैंने इसका रिव्यू भी किया है, मैंने इस CAMERA को टेस्ट भी करके दिखाया था और मुझे ठीक ठाक लगा था। ये as a beginner level camera ही है, अगर आपको फोटोग्राफी सीखनी है तो ये CAMERA वैसे बुरा नहीं है, लेकिन जो फीडबैक है, जो लोग हमें कमेंट करते हैं, हमें बताते हैं, या जिनसे हम लोग कई बार बात करते हैं, या मीटअप्स के अंदर मिलते हैं, या हमारे वर्कशॉप्स में आते हैं, या किसी भी मैसेजेस के थ्रू या कमेंट्स के थ्रू हमें जो फीडबैक मिलता है, तो वो कुछ चीज़ें निकल के आई हैं, वो मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगा। काफ़ी सारे लोग जिन्होंने इसे यूज़ किया है पिछले एक डेढ़ साल में, उनका कहना है कि सर एक तो ये आ रहा है करीब, आज की तारीख में हम बात करते हैं प्राइस की, तो फ्लिपकार्ट पे मिल रहा है आपको कुछ पैंतालीस, forty four thousand nine ninety, forty five thousand rupees के अंदर आपको ये एक बिगनर लेवल का CAMERA आ रहा है eighteen to forty five M M lens के साथ में। तो इस प्राइस के अंदर दोस्तों अगर आप थोड़ा सा दस या पंद्रह हज़ार रुपये ऐड करेंगे तो काफ़ी बेटर फीचर्स आपको मिल सकते हैं। अब जो लोगों ने इश्यूज़ बताए हैं या जिनसे वो लोग खुश नहीं है, जो, जो जिन्हें इस्तेमाल करने के बाद डिसअपॉइंटमेंट हुई है, उनका कहना यह है कि सर इसको जब हम यूज़ कर रहे थे तो यहाँ पर पहली चीज़ इसमें आपको कोई भी फ्लिप आउट स्क्रीन नहीं मिलता है, यानी कि फ्लिपी स्क्रीन नहीं है। तो अगर आप एक व्लॉगर हैं, कंटेंट बना रहे हैं, तो आप स्क्रीन को फ्लिप आउट नहीं कर सकते, आपको बिल्कुल एक ओल्ड पुराने जैसे आते थे पहले CAMERA उसकी तरह यूज़ करना पड़ेगा। तो ये एक बहुत बड़ा इसके अंदर ड्रॉबैक है। दूसरी चीज़ उन्होंने बताई है, इसकी जो बैटरी लाइफ है वो बहुत ही पुअर है। फोटोग्राफी में तो काम चल जाता है, अराउंड 350 टू 370 शॉट्स आराम से आप निकाल सकते हो, बट वीडियो के अंदर इसकी बहुत ही पुअर बैटरी लाइफ है, जिसकी वजह से उन्हें काफ़ी डिसअपॉइंटमेंट हुआ इसको वीडियोग्राफी में यूज़ करते वक्त। तीसरी चीज़ जो निकल के आती है दोस्तों, वो इशू इसमें बताया गया, इसमें कोई भी आपको मैकेनिकल शटर नहीं मिलता है। और उसके बाद एक और इशू जो है जिससे लोग काफ़ी परेशान हुए, वो इसके अंदर टच स्क्रीन नहीं है।
तो ये सारे, हालांकि इसमें इमेज स्टेबलाइजेशन भी नहीं है, चलो वो तो कोई बात नहीं है, बट टच स्क्रीन भी नहीं है। तो ये कुछ चार पांच ऐसे इसके हम कह सकते हैं कि एक नेगेटिव पॉइंट्स हैं जिससे काफ़ी लोगों को जो है निराशा हुई है। तो अगर आप आज की तारीख में नया CAMERA लेने की सोच रहे हैं इवन एट बिगनर लेवल, तो आपके पास में बहुत सारे ऑप्शंस हैं। आप उन ऑप्शंस को ढूंढिए, फीचर्स को कंपेयर कीजिए, जो जो मैंने कॉन्स बताए हैं उनको देखिए कि वो दूसरे कैमराज में है या उसमें आपको कुछ बेनिफिट मिल रहा है। तो ये तीन CAMERA मैंने आज बताए हैं, इन पे आप थोड़ा सा ध्यान रखिए। जैसा कि पहला CAMERA था हमारा कैनन का R7, दूसरा था Nikon Z30 और तीसरा था हमारा कैनन का ही R100। और जैसा मैंने आपको बताया, ये वीडियो किसी भी CAMERA की बुराई करने के लिए, किसी भी ब्रांड की बुराई करने के लिए नहीं है, बिल्कुल भी नहीं है। मैं इन इनमें से सभी कैमरास का मैं जो है रिव्यू खुद कर चुका हूँ। लेकिन जब बात आती है आज की तारीख में आज हम कौन सा CAMERA लें, तो मैं यही कहना चाहूँगा इन तीन CAMERA से आप दूर रहें। इसी ब्रांड में, सेम ब्रांड में या कोई और ब्रांड में आप अच्छे कैमरास ढूंढिए। अगर आप बिगनर लेवल पे हैं तो भी, या अगर आप एमेच्योर लेवल पे हैं तो भी, हमेशा आप ऐसी चीज़ को ढूंढिए कि जिन फीचर्स की आपको अगले दो साल ज़रूरत पड़ने वाली है, यानी कि आपकी फोटोग्राफी या वीडियोग्राफी के जो गोल्स हैं अगले दो साल के लिए, उसको आप ध्यान में रख के कोई भी CAMERA लीजिए और कंपेयर करिए सारे फीचर्स को, प्राइस को कंपेयर करिए, लेंस के ऑप्शंस को कंपेयर करिए और ये सारी चीज़ें देखिए कि कौन से CAMERA में आपके मतलब के फीचर्स आपको मिल रहे हैं, जिससे आप उस CAMERA को एटलीस्ट तीन साल या चार साल यूज़ कर सकें। तो आज के लिए इतना ही, जल्दी मिलते हैं फिर नए वीडियो के साथ। Thanks for watching.